Hi everyone, welcome to study Arsenal. अभी हम देखेंगे Tharu tribes के बारे में बात करेंगे। अभी रिसेंटली इनके बारे में जो है एक रिसेंट न्यूज़ था, सो इसलिए इसको कवर अप कर रहे हैं हम। सो ये जो टॉपिक है important for the UPSC, IAS, PCS, SSC के लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है एंड अदर कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के लिए भी इम्पोर्टेंट है। सो चलिए देखते हैं। रिसेंटली Uttar Pradesh government ने एक अनाउंसमेंट किया है, एक स्कीम, ठीक है। उस स्कीम के तहत क्या होगा ना, जो कि promote the unique culture of the ethnic Tharu tribes. जो ये Tharu tribes का जो है, इनका जो कल्चर है, इसको प्रमोट करने के लिए। सो पहले तो हमें जानना चाहिए ये जो Tharu से ये लोग कौन है, ये जो Tharu ट्राइबल है कम्युनिटी जो है, ये कहाँ पे रहते हैं। सो ये जो लोग हैं ये बिलोंग्स करते हैं कहाँ पे ना, Terai lowlands, जो कि Shivaliks of the lower Himalayas. Mostly कहाँ पे रहते हैं ये लोग, ये मोस्टली ये पीपल जो रहते हैं ये forest dwellers होते हैं, while some of the practice करते हैं कौन, एग्रीकल्चरल भी करते हैं, ठीक है। सो हम देखेंगे यहाँ पे जो शिवालिक है, सो ये जो है आप देख रहे हो थर्ड नंबर जो है शिवालिक। सो ये जो Tharus है ये बोथ India एंड Nepal में जो कि रहते हैं। सो India में जो Terai रीजन्स है मोस्टली Uttarakhand, Uttar Pradesh एंड Bihar में ये लोग रहते हैं। सो ये जो Tharu है, ये जो वर्ड है, ये बिलीव किया जाता है ये डिराइव हुआ है from the sthavir, means followers of the Theravada Buddhism. Members of tribe survive, ठीक है। यहाँ इसका जो Tharu का जो मेंबर्स है ये लोग कैसे जी-, जीते सर्वाइव करते हैं ना, व्हीट, कॉर्न, वेजिटेबल्स को ग्रोन करते हैं, ठीक है। एंड मेजोरिटी जो है still lives of the forest, ठीक है। इनका जो है जनजाति जो है ये मैक्सिमम फॉरेस्ट में रहते हैं। So speak various dialect of the Tharu, a language of the, ये लोग क्या है बहुत सारा लैंग्वेज जो कि बात करते हैं। एक तो हो गया Indo Aryan sub groups, variants of the Hindi, Urdu, Awadhi. In central Nepal में देखेंगे they are speaking a variant of Bhojpuri, while the eastern Nepal में they speak the variant of Maithilis.
So according to the 2011 का जो सेंसस हुआ है उसके तहत क्या है, ये लोग जो है Scheduled Tribe population में आता है जो कि Uttar Pradesh में, एंड मोर देन देखा गया है एट इलेवन लाख, एंड ये जो नंबर है is estimated to have crossed twenty lakhs now. ठीक है, ये जो था इलेवन लाख जो है 2011 के हिसाब से, सो प्रेजेंटली देखेंगे तो ये 20 लाख से ज़्यादा हो गया है। The biggest chunk of the tribal population in made of the Tharus. So about the scheme, जो Uttar Pradesh government ने जो स्कीम को लॉन्च किया है इसके तहत देखेंगे स्टेट गवर्नमेंट Uttar Pradesh जो है is working to the connect Tharu village. ठीक है, इस स्कीम के तहत क्या होगा ना, Tharu villages में क्या है ना, in the district of the Balrampur, Bahraich, Lakhimpur and Pilibhit जो कि bordering Nepal है। ठीक है, यहाँ पे क्या करेगा ना, UP Forest Department जो है ये home stay scheme जो है चलाने का, ठीक है, चलाने का ये जो है प्लानिंग कर रहा है। इसके तहत क्या होगा ना, इसका जो आइडिया है, जो टूरिस्ट आएंगे यहाँ पे, ठीक है, इन टूरिस्ट आने के बाद क्या पे यहाँ पे एक एक्सपीरियंस लेंगे जो कि इनके साथ नेचर के साथ, नेचुरल Tharu habitat के साथ रह के। सो जैसे कि क्या है ना, traditional huts जो कि made of the grass collected mainly from the forest. ठीक है, जैसे एक छोटा छोटा घर बनाते हैं ग्रास में, तो उसमें भी जो कि टूरिस्ट आएंगे उनको अट्रैक्टिव करेंगे, तो वहाँ के रह-, रहने के लिए ये लोग सोच रहे हैं। सो इसको क्या है ना, Tharu कल्चर को जो कि टूरिस्ट के साथ कनेक्टिविटी करने के लिए ये लोग सोच रहे हैं। सो Tharu होम ओनर्स जो कि है ये क्या करेगा ना, ये पैसा चार्ज करेगा टूरिस्ट से डायरेक्टली फ्रॉम द एकोमोडेशन और होम कुक्ड मील से। गवर्नमेंट एक्सपेक्टेड कर रहा है कि both domestic and international tourist जो है इसको अवेल कर सकते हैं ये अपॉर्चुनिटी को। सो ये लोग क्या है ना, ये टेस्ट ले सकते हैं कि स्पेशल Tharu कल्चर के साथ by the staying with them, observing their lifestyle, food habits and attitudes. So that's all, thank you.